नमश्कार मुप्रिया बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है बिहार के ऐसे युवा जो ग्राजबेशन पास कर चुके हैं और नौकरी की तलाश में बैठे हैं तो आपके पास नौकरी कास सुनहराब मौका है एरपोर्ट अथॉरिटी ओफ इंडिया ने ऐसे युवाओं से अब आवेदन की मांग की है और रोजगार की तलाश में बैठे युवाओं को बेहतरीन अपसर देने का फैसला किया है एक्जिक्यूटिफ एयर ट्राफिक कंट्रोल के पदों पर भरतिया निकाली गई है इसकी तहत कुल 400 रिक्तपदों को भरा जाएगा भरतियों के लिए आधिकारिक नोटिफिकेशन को जारी कर दिया गया है जुसके तहत याब उमिद्वार अपनी योगिता के हिसाब से एए एफ़ाई की आधिकारिक वेबसाइट www.aai.aero पर ज़ा कर आवेदन की प्रक्रिया को पूरा कर सकते हैं आवेदन करने की यह प्रक्रिया 15 जून 2022 से शुरू हो गई है और आपके पास 14 जुलाई तक का मौका है AFI की तरफ से साजा की गई जानकारी के अनुसार इस भरती के ही तहत Executive Air Traffic Control के कुल 400 रिक्तिपदों को भरने का काम किया जाएगा इसमें जनरल के लिए 163 पद, OBC के लिए 108 पद, EWS के लिए 40 पद, SC के लिए 69 पद, ST के लिए 30 पद है तो हम आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि Junior Executive के पदों के लिए उमिद्वारों के पास किसी मानिता प्राप्त संस्थान से B.Sc. Physics और Mathematics या फिर B.E. या B. Tech की डिग्री होना अनिवार है इसके लावा उमिद्वारों को अंग्रेजी भाषा लिखने और बोलने आना चाहिए साथी दसवी और बारहवी में अंग्रेजी विशे के रूप में भी होना चाहिए वहीं चैन प्रक्रिया की बात करे तो चैन लिखित परिक्षा के माध्यम से किया जाएगा लिखित परिक्षा में कोल 120 प्रशन पूछे जाएंगे इसमें रीजनिंग, अंग्रेजी, सामाने ज्यान और फिजिक्स और मैथमाटिक्स के सवाल शामिल होंगे गलत उत्तर देने पर कोई भी अंक नहीं काटा जाएगा यानी नेगिटिव मार्किंग नहीं होगी उमिद्वारों को 1000 रुपे का आवेदन शुल का भुगतान भी करना होगा अनुसूचित जाती, अनुसूचित जन जाती महिला उमिद्वारों को केवल 81 रुपे का भुगतान करना होगा वहीं आयू सीमा की बात करें तो मिद्वारों की अधिक्तम आयू सीमा 27 साल होने जाए वहीं SCST को 5 साल, OVC Non-Crimalier को 3 साल और दिव्यांगों को 10 साल की छूट मिलने वाली है ऐसे में अगर आप भी नौकरी की तलाश में बैठें और नौकरी करना चाह रहे हैं आप इन पदों के लिए आसानी से आवेदन कर सकते हैं आवेदन करने के साथ ही आपको नौकरी तो मिलने तैही है साथ ही आपको अच्छा खासा सालरी का पाकेज भी मिलने वाला है उमीद है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक लिए धन्यवाद